हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to share Google Drive files in Facebook groups. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम Google Drive और Facebook के बीच में कनेक्शन बना सकते हैं कि जैसे Google Drive पे आप कोई नई फाइल अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये सेम फाइल की डिटेल्स जाके शेयर हो जाएंगी Facebook के ग्रुप पे आपके टीम मेंबर्स के साथ। जी हाँ, ये पूरी प्रोसेस आप automate कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Google Drive और Facebook Groups के बीच में कनेक्शन बना के। इस पर आपका ट्रिगर होगा कोई नई फाइल अपलोड होना Google Drive पे और आपका एक्शन होगा ऑटोमेटिकली सेम फाइल की details as a message share हो जाना Facebook Groups पे। तो आप कैसे बना सकते हैं उस पूरे automation को, कैसे connec कर सकते हैं दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं एक ऐसा automation Google Drive और Facebook Groups के बीच में कि जैसे Google Drive पे आप कोई नई फाइल अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिकली सेम फाइल की डिटेल्स जाके शेयर हो जाएंगी Facebook के ग्रुप पे आपके टीम मेंबर्स के साथ। और ये पूरी प्रोसेस हम automate करेंगे Pabbly Connect की मदद से Facebook ग्रुप और Google Drive के बीच में कनेक्शन बना के। चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग software है जहाँ आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को connect and integrate कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन हुई है Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस now पे। एक्सेस now पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन हुआ है Pabbly Connect का डैशबोर्ड। इसके बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे। जैसे क्रिएट वर्कफ्लो पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसको नाम देता हूं share Google Drive files on Facebook groups. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। नाम देने के बाद आपको चूज करना है फोल्डर, जिस पर्टिकुलर फोल्डर में आप वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। तो देखिए मेरे फोल्डर का नाम है होम। अब मैं क्लिक करूंगा क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही अब हमारे सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस, इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है when this happens, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है do this, मतलब ऐसा कर दो। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी Google Drive पे मैं कोई नई फाइल अपलोड करता हूं तो मैं चाहता हूं कि ऑटोमेटिकली इस सेम फाइल की डिटेल शेयर हो जाए Facebook के ग्रुप पे हमारे टीम मेंबर्स के साथ। तो देखिए जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Google Drive. यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन Google Drive।
और हमारी एक्शन एप्लीकेशन क्या होगी, हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी Facebook Groups. तो यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी एक्शन एप्लीकेशन Facebook Groups. अब देखिए Google Drive में हम क्या कर रहे हैं, Google Drive में हम नई फाइल अपलोड कर रहे हैं, पर नई फाइल हम अपलोड कर रहे हैं किसी स्पेसिफिक फोल्डर में। तो यहाँ से हमको चूज करना हमारा trigger event new file in specific folder. इसका मतलब ये है कि जब भी Google Drive के किसी पर्टिकुलर फोल्डर में, जैसे कि यहाँ पे मैंने एक फोल्डर क्रिएट करके रखा है जिसको मैंने नाम दिया रिज्यूमे फाइल्स। अब इस फोल्डर में जैसी कोई नई फाइल मैं अपलोड करूंगा तो ऑटोमेटिकली मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा और सेम फाइल की डिटेल्स शेयर हो जाएंगी फेसबुक के ग्रुप पे। अगर मैं यहाँ पे ट्रिगर इवेंट केवल न्यू फाइल चूज करता तो क्या होता, Google Drive के किसी भी फोल्डर में कोई नई फाइल में अपलोड करता तो मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर हो जाता। पर हम ऐसा नहीं चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इस पर्टिकुलर फोल्डर में जैसी कोई नई फाइल अपलोड हो तो मैं चाहता हूं मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर हो। इसलिए मैंने यहाँ पे चूज किया अपना trigger event new file in specific folder. और फेसबुक पे क्या होगा, जैसे Google Drive पे फाइल अपलोड होगी इस पर्टिकुलर फोल्डर में तो फेसबुक ग्रुप पे एक मैसेज चले जाएगा। तो एक्शन इवेंट हमारा होगा पोस्ट मैसेज। अब देखिए Facebook Groups और Google Drive दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। अब Google Drive और Facebook ग्रुप दोनों को वन बाय वन करके हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। तो सबसे पहले Google Drive का अकाउंट मैं कनेक्ट करता हूं Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे, इसके बाद क्लिक करना है साइन इन विद गूगल, फिर चूज कर लेना है यहाँ से आपको अपना अकाउंट। अकाउंट चूज करने के बाद आपको एक्सेस प्रोवाइड करनी है, तो स्क्रॉल डाउन करेंगे हम नीचे, क्लिक कर दूंगा मैं अलाउ पे, तो आप देखेंगे Google Drive का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे हो चुका है सक्सेसफुली। अकाउंट कनेक्ट होने के बाद अब आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें कि आप नई फाइल अपलोड करें तो ऑटोमेटिकली एक मैसेज चले जाए फेसबुक के ग्रुप पे। तो देखिए जो मेरे फोल्डर का नेम है वो है रिज्यूमे फाइल्स। इस पर्टिकुलर फोल्डर में मैं सारे कैंडिडेट्स की रिज्यूमे फाइल रखता हूं। मान लीजिए एग्जांपल के लिए मैं कंपनी में एचआर हूं और मैंने एक फॉर्म क्रिएट करके रखा है। अब जैसे कोई कैंडिडेट उस फॉर्म को फिल करता है तो मैं चाहता हूं कि ऑटोमेटिकली उसके रिज्यूमे वाले फाइल इस पर्टिकुलर फोल्डर में आके हो जाए अपलोड और सेम फाइल की डिटेल्स शेयर हो जाए फेसबुक के ग्रुप पे हमारे टीम मेंबर्स के साथ। तो Pabbly Connect पे जाएंगे, चूज करेंगे हमारा फोल्डर रिज्यूमे फाइल्स। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक फाइल अपलोड करके रखी है जिसका नाम है रिज्यूमे ऑफ हर्ष कुमार। आप Pabbly Connect पर जाके जैसे मैं save and send test request की बटन पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली इस फाइल की डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ अपने पास कर लेगा कैप्चर। तो क्लिक करते हैं हम save and send test request की बटन पे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स मिल चुका है। तो देखिए ये है वो फाइल का लिंक जो मैंने अपलोड करी है Google Drive पे और ये है फाइल का name resume of Harsh Kumar. आप देख सकते हैं सेम फाइल की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास यहाँ पे कर चुका है कैप्चर। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो वर्क कर रहा है। हमने Google Drive का अकाउंट सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया है Pabbly Connect से। अब सेम फाइल की डिटेल्स हम शेयर करना चाहते हैं फेसबुक के ग्रुप पे, तो फेसबुक का अकाउंट अब मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना है टू कनेक्शन पे, क्लिक करना है कनेक्ट विद Facebook Groups और इसके बाद डायरेक्टली एक्सेस प्रोवाइड कर देनी है Pabbly Connect को फेसबुक से कनेक्ट करने के लिए। और आप देखेंगे हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे भी सक्सेसफुल हो चुका है। फेसबुक का अकाउंट कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। और अकाउंट कनेक्ट होने के बाद फिर आपको चूज करना है ग्रुप कि किस पर्टिकुलर ग्रुप में आप मैसेज शेयर करना चाहते हैं। तो देखिए फेसबुक का अकाउंट मेरा कनेक्ट हुआ Pabbly Connect से, तो जितने भी ग्रुप्स मैंने क्रिएट करके रखे हैं फेसबुक पे वो सब आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। आप देख सकते हैं एन नंबर ऑफ ग्रुप्स मैंने यहाँ पे क्रिएट करे हैं अपने फेसबुक के अकाउंट पे। इनमें से एक पर्टिकुलर ग्रुप मेरे को करना है चूज। तो देखिए जो मेरे ग्रुप का नेम है वो है Pabbly Tech। इस पर्टिकुलर ग्रुप में मैं अपने टीम मेंबर्स के साथ सारी डिटेल्स शेयर करना चाहता हूं। जैसे गूगल ड्राइव पे कोई नई फाइल अपलोड होती है तो जाऊंगा मैं Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपना ग्रुप जिसका नाम है Pabbly Tech। जैसा मैंने चूज कर लिया अपना ग्रुप। अब देखिए इसके बाद आपको मैं एक स्टेप और बताता हूं। यहाँ पे क्या लिखा है इंपॉर्टेंट नोट में कि अगर आपको अपना ग्रुप कनेक्ट करना है Pabbly Connect से, कि जैसे कोई नया फाइल अपलोड हो गूगल ड्राइव पे तो ऑटोमेटिकली एक मैसेज चले जाए Pabbly Tech वाले ग्रुप पे, तो जो भी ग्रुप है वो अगर आपको कनेक्ट करना है Pabbly Connect से तो उसके लिए आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी पड़ेगी। और आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सारे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि कैसे आपको वो ऐप इंस्टॉल करनी है और कहाँ पे करनी है। तो इसके लिए आपको जाना है अपने ग्रुप पे, इसके बाद आपको जाना है अपने ग्रुप की सेटिंग्स पे। तो देखिए ये है मेरा ग्रुप। ग्रुप सेटिंग्स पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप्स का। तो देखिए यहाँ पे एक ऐप का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, इसमें आपको Pabbly Connect वाली ऐप जरूर इंस्टॉल करनी है, तभी आपका ये ग्रुप कनेक्ट हो पाएगा Pabbly Connect से। तो यही नोट में लिखा हुआ है और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। इसके बाद आता है मैसेज। तो जो मैसेज आप शेयर करना चाहते हैं अपने फेसबुक के इस पर्टिकुलर ग्रुप पे, वो मैसेज आपको यहाँ पे करना है ड्राफ्ट। तो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ एक मैसेज। तो देखिए यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया एक message, team a new file has been uploaded to resume files folder in Google Drive, details are, then file का नेम और फाइल का यूआरएल। अब फाइल का नेम और फाइल का यूआरएल ये दोनों डिटेल्स हम प्रोवाइड करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब गूगल ड्राइव से, इसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है, जैसे मैं इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करूंगा तो गूगल ड्राइव जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे मैं करूंगा क्लिक और यहाँ से मैप कर दूंगा फाइल का नेम। तो देखिए फाइल का नेम क्या था, resume of Harsh Kumar. Same name के साथ मैंने यहाँ पे डेटा कर दिया है मैप। इसके बाद आता है फाइल का यूआरएल। तो फाइल का यूआरएल भी हम करेंगे मैप। वापस जाऊंगा मैं गूगल ड्राइव पे, ड्रॉप डाउन पे करूंगा क्लिक, तो जो भी रिस्पॉन्स हमको मिला था ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा और यहाँ से हम मैप कर देंगे फाइल का यूआरएल भी। इसके बाद देखिए पूरा मैसेज मैंने यहाँ पे कर दिया ड्राफ्ट। अब ये फाइल का नेम भी हो गया, फाइल का यूआरएल भी हो गया। अब save and send test request के बटन पर क्लिक करते ही ये सेम मैसेज फेसबुक ग्रुप पे ऑटोमेटिकली जाके हो जाएगा पोस्ट। पर उससे पहले आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि यहाँ पे मैंने मैपिंग का यूज क्यों किया और ये मैपिंग का मतलब क्या होता है, क्योंकि जो आधा मैसेज है ये मैंने टाइप किया है मैनुअली और आधे में मैंने यूज किया है मैपिंग का। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज।
इसका मतलब Google Drive पे आप जैसे कोई नई फाइल अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिकली उस फाइल का जो नेम है, उसका जो लिंक है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, हमारा वर्कफ्लो होगा ट्रिगर और सेम डिटेल्स शेयर हो जाएंगी Facebook ग्रुप पे। इसलिए मैपिंग करना होती है ज़रूरी प्रोसेस, क्योंकि ये जो डेटा मैंने मैनुअली टाइप किया है ये डेटा रहेगा हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, ये डेटा कभी चेंज नहीं होगा। पर जहाँ जहाँ मैंने यूज़ किया मैपिंग का वो डेटा हमेशा होता रहेगा चेंज। और ये जो पूरा Automation है, ये जो पूरा वर्कफ्लो है, केवल आपको एक बार सेटअप करना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा। तो चलिए क्लिक करते हैं अब save and send test request की बटन पे, और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स मिल चुका है जो कि एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स है। तो चलते हैं Facebook के ग्रुप पे, वापस करते हैं हम इसको रिफ्रेश हमारे Facebook के ग्रुप को, और देखिए अब भी अभी यहाँ पे हमको एक नया मैसेज रिसीव हो चुका है, team a new file has been uploaded to resume files folder in Google Drive. Details are, file का नेम है रिज्यूमे ऑफ हर्ष कुमार और यह है फाइल का यूआरएल। जैसे ही इस यूआरएल पर आप क्लिक करेंगे, सेम फाइल जो आपने अपलोड करी थी Google Drive में वो यहाँ पे हो जाएगी डाउनलोड। और देखिए सेम फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। इसका मतलब जो Automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा Automation बना दिया जो वर्क करेगा हर 10 मिनट में, क्योंकि Google Drive और Pabbly Connect के बीच का कनेक्शन एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। तो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर हर 10 मिनट में जाके Google Drive से सारी डिटेल्स करेगा फेच, लाएगा Pabbly Connect के पास और ऑटोमेटिकली एक मैसेज भेज देगा Facebook के ग्रुप पे हमारे टीम मेंबर्स को। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के integration Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.